Kindly subscribe my channel and hit on the bell icon for further notification.
Hello friends, welcome back in your best channel M S coaching institute. Friends, आज मैं लाइट लेसन का पार्ट सेवन पढ़ाने जा रहा हूं। इसमें मैं spherical mirror से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजीज होते हैं जो हर किसी को जानना चाहिए, क्योंकि इसके बेस पर बहुत सारे न्यूमेरिकल्स बनते हैं और बहुत सारे कॉन्सेप्ट आगे कवर होंगे। तो आपको spherical mirror से रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं वो वन बाय वन आज मैं आपको बताने वाला हूं। इसके पहले पार्ट सिक्स में मैंने spherical mirror क्या होता है, कितने टाइप्स के होते हैं, ये मैंने ऑलरेडी बताया हुआ है। अगर आप मेरा वो वीडियो नहीं देखे हैं तो आप उसे ज़रूर देखें ताकि आपको आज का टॉपिक बहुत अच्छे से समझ में आए। तो चलिए, सबसे पहला जो हमारा टर्म आता है spherical mirror में, that is centre of curvature. That is centre of curvature, जिसे हम लोग सी से रिप्रेजेंट करते हैं। अब मैंने बताया था कि एक spherical mirror किससे बना होता है, एक स्फीयर शेप के हॉलो ग्लास से बना होता है, जिसके एक पोर्शन पर या तो इनवर्ड या तो आउटवर्ड हम क्या करते हैं, पॉलिश कर देते हैं, तो उसका दूसरा साइड क्या हो जाता है, reflecting surface हो जाता है। तो जस्ट इमेजिन करिए कि ये हमारा जो mirror है, ये सपोज that मैंने लिया हुआ है, इसके एक साइड में मैंने inward साइड में सपोज that मैंने पॉलिश कर दिया, तो ये कहाँ से लिया गया होगा, ये एक हॉलो स्फीयर से ही लिया गया होगा, ठीक है। इसमें से किसी पोर्शन को कट किया गया होगा, तो कट करके ये पोर्शन जस्ट आपके सामने आ जाता है, जिसके बेस पर हम पॉलिश करके कॉनकेव और Convex mirror प्रिपेयर करते हैं, जो मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया हुआ है। तो centre, centre of curvature, curvature मतलब curve की बात कर रहा है, इस curve का सेंटर क्या होगा, मतलब ये जिस हॉलो स्फीयर से बना होगा, इस हॉलो स्फीयर का जो सेंटर होगा, जैसे यहां पर देखिए ये एक हॉलो स्फीयर था, यहां पर इसका ये सेंटर है, ठीक है। तो ये सेंटर जैसे एक सर्कल का सेंटर होता है, वही सेम समझ लीजिए, यही कहलाता है centre of curvature, centre of curvature, ठीक है। अब ये इमेजिनरी एक कॉन्सेप्ट है। इमेजिनरी क्यों है, क्योंकि जब ये स्फीयर यहां से हट चुका है, एक सिंपल सा मेरे पास स्फीयर है, तो यहाँ पे centre of curvature कहाँ से आएगा, तो हॉलो की बात होगी तब ना, एक खोखला पूरा राउंड स्फीयर होना चाहिए। तो ये इमेजिनरी है, बट बोला जाता है कि ये जो spherical mirror होता है ये जिस हॉलो स्फीयर से लिया गया होता है उस स्फीयर का जो सेंट्रल पॉइंट होता है that is called centre of curvature. ठीक है दोस्तों, तो डिफाइन कैसे करेंगे, बहुत ही सिंपल तरीके से आप डिफाइन कर सकते हैं। The centre of the hollow sphere of the glass of which the mirror is a part. जिस हॉलो ग्लास जो स्फीयर शेप में था उससे ये mirror बनाया गया है, तो उस हॉलो स्फीयर ग्लास का जो सेंटर होगा वही इस स्फीयर का सेंटर कहलाएगा, that mean centre of curvature हम उसे कहेंगे। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट टर्म हमारा आता है radius of curvature, जिसको हम लोग आर से रिप्रेजेंट करते हैं, radius of curvature, radius. ठीक है दोस्तों, अब आपको मालूम है, आप मैथ में भी पढ़े हैं कि सेंट्रल पॉइंट से आप इस स्फीयर के, इस, इस सर्कल के किसी भी बाउंड्री से टच करा दीजिए, तो ये जो लेंथ आपको मिल रहा है सेंटर से इस बाउंड्री के जिस सरफेस पे आपने टच करा है उसके बीच का डिस्टेंस कहीं पर भी ले लीजिए, यही डिस्टेंस क्या कहलाता है हमारा, रेडियस कहलाता है। वैसे यहाँ पर भी ये क्या है, एक स्फीयर से ही बना हुआ है, तो उस स्फीयर का जो रेडियस रहा होगा वही क्या होगा, इसका radius of curvature कहलाएगा, मतलब इस mirror का कर्वेचर कहलाएगा या radius of curvature कहलाएगा। ठीक है दोस्तों, the radius of the hollow sphere of which the reflecting surface of the spherical mirror is form is called radius of curvature. जो उस हॉलो स्फीयर का जिससे ये reflecting surface वाला spherical mirror बनाया गया है, उस हॉलो स्फीयर का जो रेडियस रहा होगा that will call radius of curvature. अब एक और डेफिनेशन बहुत सिंपल होता है, the distance between the C मतलब centre of curvature and the pole is called radius of curvature. तो नेक्स्ट टॉपिक में अभी जब आपको बताऊंगा pole, तो ये पोर्शन भी आपका समझ में आ जाएगा। ये भी बहुत अच्छा डेफिनेशन है सिंपल सा तरीके से। ठीक है, देखिए यहीं पे diagram में एक ही diagram में बता दे रहा हूँ, ये centre of curvature था। ठीक है, अब मैंने क्या किया, ये हॉलो स्फीयर से ही बना होगा तो इसका रेडियस यही होगा, यही रेडियस होगा सेंटर से। ठीक है, बाउंड्रीज पर किसी भी जगह पर लाइन टच करवाया जाए तो ये जो लेंथ बन करके आता है that is called radius, और यही है radius of curvature. ठीक है, चलिए अब पहले pole की बात कर लेते हैं। ठीक है, pole की बात करने का मतलब कोई pole नहीं खोली जा रही है यहाँ। pole का मतलब क्या है, हाँ, यहाँ पर हम लोग कुछ अलग term spherical mirror में यूज किया जाता है उसकी बात हम कर रहे हैं। The centre of the reflecting surface of a spherical mirror is called. हाँ, कुछ लोग अभी समझ रहे होंगे सर क्या pole खोलने वाले हैं। <laughs> तो ऐसा कुछ नहीं है, हम यहाँ पर mirror से रिलेटेड, spherical mirror से रिलेटेड टर्म आता है पोल, हम उसकी बात कर रहे हैं। The centre of the reflecting surface, ये हमारा reflecting surface है, चाहे कुछ भी ले लीजिए आप, जैसे यहाँ पर concave mirror है, आप Convex mirror लेकर के भी शो कर सकते हैं, ठीक है। Convex mirror में inward पॉलिश होता है, आउटवर्ड में। तो इसका जो इस स्फेयर, spherical mirror का जो सेंटर पॉइंट होगा, ठीक है, वही क्या कहलाता है, पोल कहलाता है। The centre of the reflecting surface of a spherical mirror is called pole. तो आप समझ में आ गया होगा कि radius of curvature को मैंने जो अभी बताया था कि एक डेफिनेशन मैंने बताया था, the distance between the pole and centre of curvature. Pole, pole यही है, इनके बीच का जो डिस्टेंस होगा that will call radius of curvature. ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट टर्म है Aperture. Aperture मतलब क्या होता है? The effective distance of a, the effective distance of a spherical mirror from which reflection of light can take place is called aperture of spherical mirror. मतलब ये Aperture का मतलब क्या हुआ कि एक पर्टिकुलर रेंज होगा जिस पे लाइट इंसिडेंट होगा तो ही reflection होगा, उससे बाहर हुआ तो reflection नहीं होगा, reflection नहीं होगा। जैसे यहां पर देखिए, ये जो एम एन है यही Aperture कहलाएगा इसके लिए, ठीक है। अब लाइट रे जब इंसिडेंट करेंगे तो इसके बीच में ही कहीं पर लाइट रे इंसिडेंट होगा, इनके बीच में कहीं पर भी लाइट रे इंसिडेंट होगा तो वो क्या होगा, वो रिफ्लेक्ट करेगा। अगर लाइट रे यहां से ऐसे गुजरा तो ये तो सीधे सीधे निकल जाएगा। तो Aperture का मतलब वो पूरा डिस्टेंस spherical mirror का जहां से reflection of light पॉसिबल है, that distance will call aperture. ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट है principal axis. What is principal axis? The straight line passes through the center of curvature and pole of a spherical mirror is called principal axis. एक इमेजिनरी लाइन होता है, बोला जाता है कि centre of curvature और पोल। अभी अभी मैंने ये दोनों टर्म बता दिया, आप एक एक करके सारे टर्म को समझते हुए विथ diagram देखिएगा तो आपको बहुत अच्छे समझ में आएगा मैं क्या बोल रहा हूं। ये centre of curvature और पोल से होते हुए एक स्ट्रेट लाइन जो गुजरती है, दैट इज इमेजिनरी, ये याद रखिएगा। इसी को हम कहते हैं principal axis. जैसे मान लीजिए यहां पर मैंने ए बी बनाया जो सी और पी से होते हुए जा रहा है, मतलब centre of curvature और पोल से होते हुए सीधे सीधे जा रहा है, तो इससे हम क्या कहेंगे, ए बी को, ये principal axis इस spherical mirror का है। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है प्रिंसिपल Focus. Focus, Focus का मतलब हमेशा याद रखिएगा, आफ्टर reflection light रेज कहीं ना कहीं तो मीट करेंगे ही। आफ्टर reflection light रेज कहीं ना कहीं तो मीट करेंगे ही। जब light rays after reflection meet करते हैं तो हम उसे Focus कहते हैं। और अगर वो Focus principal axis पर हो, मतलब कि वो लाइट रेज आफ्टर reflection किस पॉइंट पे मिल रहे हैं, principal axis के किसी पॉइंट पे मिल रहे हैं, तो हम उसको कहते हैं प्रिंसिपल Focus, जिसे हम लोग कैपिटल एफ से रिप्रेजेंट करते हैं। It is a point on the principal axis of the mirror at which light rays after reflection meet at principal axis और अपीयर टू मीट। यहां पर हमारे पास spherical mirror है। कौन सा mirror है? Concave mirror है। अब यहां पर पैरेलल रेज इंसिडेंट हुआ, ये रिफ्लेक्ट किया inward साइड में, क्योंकि कन्वर्जिंग नेचर का होता है, मैंने अभी अभी बताया था। ये पैरेलल रेज आया और ये इंसिडेंट होकर के रिफ्लेक्ट हो गया। अब ये कन्वर्ज होने की वजह से ये मीट किए। जिस पॉइंट पे रिफ्लेक्टेड रेज कम से कम दो रेज होने चाहिए, हमेशा याद रखिएगा इमेज फॉर्मेशन के लिए Focus बनना चाहिए और मिनिमम दो लाइट रेज होंगे तभी Focus बनेंगे, क्योंकि दो पॉइंट, दो लाइन आपस में कट करना चाहिए। तो ये लाइट रेज आपस में यहां पर कट कर रहे हैं तो ये Focus कहलाएगा। अब चूंकि ये principal axis पर बन रहा है तो इस, इस फोकल पॉइंट को हम क्या कहेंगे, प्रिंसिपल Focus कहेंगे। ऐसे यहां पर देखिए Convex mirror में यहां पर भी लाइट रे इंसिडेंट होने के बाद ये डाइवर्जिंग नेचर होने की वजह से फैल जा रहा है, पर हम इमेजिनरी जब इसको मिला करके देखते हैं तो mirror के पीछे एक जगह पर Focus बनता है। मतलब ये रियल में Focus नहीं है, इट अपीयर टू मीट, ऐसा लग रहा है कि ये यहाँ पर अगर हम आगे बढ़ाएं तो इस जगह पर मीट करेगा। तो ये जो पॉइंट होगा ये Focus कहलाएगा और ये principal axis पर चूंकि है इसीलिए हम इसे क्या कहेंगे, प्रिंसिपल Focus कहेंगे। अब एक टर्म आने वाला है, व्हाट इज Focal length या प्रिंसिपल Focal length, जिसको स्मॉल एफ से रिप्रेजेंट करते हैं। यहीं पर diagram बना हुआ है, मैं इसको समझा दे रहा हूं, फिर मैं उसका डेफिनेशन आपको नीचे में दिखा दे रहा हूं, सिंपल सा डेफिनेशन है। ये है Focus, ये है pole. The distance from the pole to the focus, the distance from the pole to the focus, इनके बीच का ये जो डिस्टेंस होगा यही कहलाता है Focal length, या the length between the pole and focus is called Focal length, जिसे हम स्मॉल एफ से रिप्रेजेंट करते हैं। तो देखिए यही सेम चीज मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है, the distance from the pole to the focal point is called principal focal length. क्योंकि principal axis हो रहा है इसीलिए उस लेंथ को हम Principal Focal Length बोलते हैं, या जनरली हम लोग Focal length भी बोलते हैं, तो चल जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब हम हमेशा जब लिखेंगे तो कभी भी गलती से ऐसा मत लिखिएगा distance from the pole to the focal point. जैसे मैंने यहाँ पे लिखा हुआ the distance from the pole to the focal point, focal point मतलब यही Focus की बात हो रहा है। कभी ये मत लिखिएगा the distance from the focus to the pole point. क्यों? क्योंकि अभी मैं आगे जो है जब इसके रूल साइन कन्वेंशन पढ़ाऊंगा उन समय मैं बताऊंगा कि कभी भी डिस्टेंस मेजरमेंट Pole से ही किया जाता है, कोई भी चीज का मेजरमेंट Pole से किया जाता है, तो वहां पर आपको समझ में आ जाएगा। बट आप याद रखिएगा हम डिस्टेंस जब भी बताएंगे from pole to the focus बताएंगे। तो I hope कि आपको ये टॉपिक समझ में आ गया होगा। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें और हमारे M.S.Coaching Institute के चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। Thank you so much.